बीवी ने पती को पहले काटा, छोड़ी छोड़े टुकड़े किये और उसे टॉलेट के पास बने ब्रांडा की नीचे छिपा दिया छिपाया भी इस तरीके से कि पहले दफनाने के बाद उसने उसके उपर सिमेंटेड किया उसे टाइल से चुपाया और पूरे क्राइम सीन को कुछ इस तरीकी से साफ किया कि पुलिस को उस डेट बॉडि पर पहुशने तक 13 साल लग चुके थे फिर भी बीवी अपना जुर्म कबूल नहीं कर रही थी क्या थी पूरी कहानी? चलिए अब आपको बताता हूँ चलाती थी जहांपर अक्सर कई महिलाएं वहाँ पर उसके साथ काम करती थी पुलिस को इस दिन टिप मलती है कि गैर कारणूनी तरीके से एक कोठा चलाया जा रहा है जहांपर जवरदस्ती कुछ महिलाओं को बुलाकर उनसे देवेपार का काम करवाया जा रहा है पुलिस रेगुलर रेट के नाम पर वहाँ पहुझती है पता लगता है कि सरीता उस कोठे की मालकिन है और बिल्कुल इलीगल तरीके से वो चार महिलाओं को निंपाल और कुछ अलग-अलग जगाओं से लेकर आकर अपनी कोठे पर काम करवा रही थी वो भी जोर और सकती इसके लिए जरूर एक मैन पावर की जरूरत होगी तो पता लगा कि आशीश कमलेश दोजाश सत्रह में उसकी उमर 43 साल थी ये भी इसके साथ इस कोठे को चलाता था अब क्योंकि लड़कियों की जरूरत पड़ती तो बिजनेस के लिए ये अलग-अलग इलाकों से ग समझना चाहा कि ये किस तरीके से काम करता है क्योंकि जिस तरीकी का human trafficking का इंसानी इंसान को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना हो भी illegal तरीके से पुलिस इस पूरे nexus को समझना चाहरी थी लेकिन पुलिस जब उसे तोड़ती है तो दोनों ही तूटते हैं लेकिन दोनों पहले गायव हो चुका था जिसके बारे में आज तक सरीता ने कभी खुल कर सामने बोला नहीं पुलिस ने सकती से पूछा कि बताओ तुम्हारा पती कहा है तुम्हारे पती को पता है कि तुम कोठा चला रही हो और गैरकानों तरीके से लड़कियों कि हेरा फेरी कर रही हो सरीता पहले आना काने करती है बताती है कि नहीं मेरा पती तो दारूपी के आता था मुझे मार्किट करता था मुझे नहीं पता भाग गया है कमलेश से पूछा गया जो आशिश कमलेश कि बताओ तुम्हें क्या पता है इसके पती के बारे में तो आशिश कमलेश भी आना का या रहे हैं को दोनों सीधी दो थी नहीं फिर पुलिसिया जब अपकिने तरीके से पूटाच करती अथि यह तो साहीता तूटती है कि मैंने अपनी पती को मार डाला है फिर पुलिस वाली जो से पूस्ताच कर दे थी पूस्ती कि क्यों मारा तुमने तो उसने कहा कि देखो वो दारुपी के आता था और हमेशा मुझे मार्पीटर आई करता मुझे गाली गुलाज करता मुझे चीज़े अच्छी नहीं रग रही थी तो उसे सोचा कि क्य पहले तो पती की कंप्ले इं को लिए इक तो कम्ले ने सानगूति के जरिये कनदा दिया है। दोडूं की बीछें पहले दोस्ती ओही फिर ये दोस्ती धीने प्यार में तब्दील हो गई अब आलम यह था कि सरीता को अपना जो उसका खुद का पती था वो बिलकुल भी रास नहीं आ रहा था उसे लगणा था कि कमलेश एक बहुत ही अच्छा लड़का है मुझे उससे दोस्ती करनी चाहिए मुझे उससे बातचीत करना चाहिए और मुझे वही हमसफर चाहिए अभी जो चीजे थी इ धीरे धीरे कमलेश और जो सरीता है दोनोंने मिलकर कोठा खोला और कोठा चल भी रहा था लेकिन जब पती को यह सारी चीजे पता लगी तो पती और ज्यादा गुस्ता होने लगा कि पहले तो तुम उससे बातचीत क्या करती थी अब तुम कोठा भी खोल रही हो अपने पती शहदेव है उससे पता चल चुका था कि सरीता और जो कमलेश की बीच में कुछ रिष्टे हैं जो नहीं होने चाहिए इसे लिकर सरीता हतोड़े से अपने पती के सर पर वार करती है जो सर था जो सकल घड़ी था उपर सर का फट जाता है और उसकी मौके पर ही मौत हो ज जाएगा और समाज में उसकी थूतु होगी तो उससे सोचा कि एक काम करते हैं कमलेश को बलाती हूं और कमलेश से पूछती हूं कि इसका क्या करना है अब कमलेश ठहरा उसका आशिक कमलेश बहुत दिनों से फिराक में था कि कब सरीता का पती मरे और वो उसके साथ हो जाए जैसे कमलेश को बताती है कमलेश प्लान मनाता है तो सोचता है कि देखो समाज को हम बताएंगे तो समाज थूदू करेगा ही किसी को भणक ना लगे तो एक काम करते हैं क्योंकि कोठा बनी रहा था तो उस वक्त जो सोचाले था या कह जो टॉलेट था वो अभी अंदर उसने चुप चाप उसी टॉलेट के बगल में जो सामने बरंडा होता है वहाँ पर पती को टुकड़े के फिर उसके अंदर डफना दिया अब डफनाने के बाद क्योंकि जमीन उभरी हुई थी तो उन्हें लगा कि अब इसको कैसे चुपाया जाए अब क्योंकि मजदूर सु बेकाम करके निकल जाते हैं इनके पासी रात भर का वक्त था धीरी धीरी क्या करते हैं अपने पती को दफनाने के बाद उपर से सिमेंटेट करते हैं और जहां-जहां उचाई वाली जगाती वहाँ पर इटर देते हैं ताकि जमीन पुली समतल लगे फिर भी ने शक हुआ क कि हो सकता है कि कि कल को जो मजदूर हों आके इसे खुदाई कर दें और बोले कि ये क्या बना दिए आप लोगने तो वहां पर जो कमलेश है तो को रात और इस पूरे crime scene को चुपाने की कोशिश करते हैं और इनका ये plan success सक्सेस भी होता है तो टॉilet के पास पती को गार दिया गया किसी को भनत नहीं उसका कोठा बदुस्तुर चल रहा था हर कोई कस्टमर आ रहा था किसी को टॉilet जाना होता वहीं से चलिया था तो एक पती इसकी बीवी ने उसे मार कर अपने ही कोठे के टॉilet के पास में मेना हुआ, दो मेना हुआ, छे-छे मेने हो गए, साल भर बात किसी ने पूछा तो उसने कहा कि पती से अब मेरी बाच्ची तो नहीं होती, पती मिझे छोड़कर जा चुका है, अब मैं अपना बिजनेस कर रही हूँ, हर बार टालने की कोशिशे हो रही थी और ये टालना इस पर क्या होता है, कौकता से एक शक्स आता है, बिजनेस के रादे से महराश्च में, वहाँ पर वो उसकोठी में आता है, क्योंकि उसके पास एक लाक रुपए थे तो उससी देखकर उसका इमांड हिल जाता है, उसे लगता है कि क्यों ना मैं इस शक्स को भी मार दूँ, क्य उसे इस सारी चीजें पदा थी तो उसने इबाद भी कबूली क्योंकि एक लाख रुपे देखकर उसका दिमाग हिल चुका था इमान हिल चुका था तो उसने उस शक्स को भी मार कर उसी कोठे में दफना दिया अब पती तो मिल गया बाटॉलेट के पास में हो हड्या आपको मैंने आपके शुरात में दिखा कि इनसानी हड्यां है यह उसी शहदेब की हड्या है जिसे 2004 में वारा गया था यह दोनों जो सरीता और कमलेश ने 2017 में अरेश्ट हो चुके थे पती की हड्या मिल चुकी है लेकि सरीता ने तो दूसरा जुर्म कबूला जिसमें कहा गया कि जो एक वेपारी था वो आया था उसकी हड्या अब तक पुलिस को नहीं मिल पाई है उस पूरे खोट को खोद दिया गया है लेकिन हड्या अब तक ब्रामद नहीं हो पाई है तो जिस तरीकी से सरीता ने अपने पती को मारा पती को मानने के बाद अपने आशिक के साथ मदद लेकर उसने टॉलेट के सामने ही अपने पती को गाड़ा उसके पर सिमेंटेट की आट टाइल लगा दिया ताकि कोई जुर्म जो उसने जरूम किया तो उसे चुपाए दा सके लेकिन कहते हैं कि कानून के हाथ इतने लंबे होते हैं और जरूम चुपाए नहीं चिपता तो जितने भी अपरादी सोच रहे हैं कि हमने जरूम कर दिया हमने क्राइम कर दिया हम बच गए तो कभी बच नहीं सकते खुछ सोची यह जो case है इस case में 13 साल बाद जिसे वो जो छुपा रहे थे एक दूसरे case में जब police उस पर rate करती है एक दूसरे मामले में police उने पकड़ती है तब जाकर यह पूरा मामला खुलता है तो 13 साल तक जिसकी खोश नहीं की जा रही थी जिसका अतापता नहीं था क्या पता लगता है कि बीवी दौरा मारा गया था उससे टॉलेट के पाथ छुपा दिया गया था और बीवी ने उस पर कोठा ख़़ा कर दिया जिस पर वकसर अपने आशिक के साथ मिलकर कमाई करती थी फिलाल के दोनों जेल में बंद है और इन पर कड़ी सी कड़ी कारवाई की जारी है और इन पर आगे क्या सजा होगी हम आप तक क्राइम तक ज़रूर पचाते रहेंगे तब तब बने रहें क्राव तक के साथ